Hello friends, welcome back to my channel Divya help kitchen. आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी तरीके से कैसे आप टैनिंग को रिमूव कर सकते हो, अपने चेहरे पे बहुत ही अच्छा ग्लो लेके आ सकते हो इंस्टेंटली, वो बताऊंगी। तो मैंने पिछले video में आपको बताया था कि आप इसको ना, ये जो आप रेमेडी जो लगाओ ना, उसके आपको लगाने के बाद फ़र्क नहीं दिखेगा, बट थोड़े दिनों बाद फ़र्क दिखेगा, क्योंकि आपको पता है कि नेचुरल चीज़ें थोड़ी देर बाद फ़र्क दिखाती हैं। बट ये ऐसी चीज़ होने वाली है जो नेचुरली आप तो बनाओगे, बट ये आपको इंस्टेंटली ग्लो देगी और बहुत ही अच्छा फ़र्क भी दिखाएगी आपके चेहरे पर। टैनिंग को तो बिल्कुल दूर करने वाली है। तो गर्मियों में ये रेमेडी तो आपके लिए मतलब भगवान टाइप साबित होने वाली है, तो ट्राई ज़रूर करना है एक बार। तो ये मैंने सबसे पहले हल्दी ले रखी है। हल्दी आपको पता है कि ब्राइड और ग्रूम भी लगाते हैं शादी से पहले, क्योंकि उनको एक बहुत ही अच्छा ग्लो और स्किन टोन चाहिए रहता है शादी से पहले। आपको पता पता रहता है कि मतलब वो लोग लगाते हैं नॉर्मली, उनको भी ग्लो चाहिए रहता है। तो आपको भी अगर ग्लो चाहिए तो आप ये लगा सकते हो। और ये जो रेमेडी है ना, ये हल्दी से बनने जा रही है। तो कुछ लोगों का कमेंट है कि वो मतलब टीनेज में लगा सकते हैं क्या इसको, तो मैं आपको बता देती हूँ ये रेमेडी फिफ्टीन प्लस लोग लगा सकते हैं आराम से। आप चाहे गर्ल हो चाहे बॉय हो, आराम से लगाना, बहुत ही अच्छा फ़र्क दिखेगा। और ये आपको नेचुरल, ये जो रेमेडी बनने वाली है ना, बिल्कुल नेचुरल है, आपको ग्लो भी इतना अच्छा देगी कि आप मुझे ना thank you बोलने आओगे एक बार भी आपने ट्राई कर लिया तो। तो इसको रेमेडी को तो आपको हफ्ते में दो बार ही ट्राई करना है, ज़्यादा नहीं करना है, दो बार कर लेना। नहाने से पहले कर सकते हो आप, या रात को सोने से पहले कर सकते हो, या कहीं पे जा रहे हो उससे आधे घंटे पहले कर सकते हो। तो इसमें आपको हल्दी डाल देनी है। कस्तूरी हल्दी मैंने ले रखी है। कस्तूरी हल्दी वो होती है जिस जो कलर ज़्यादा नहीं देती है, बट आपको बहुत ही अच्छा ग्लो देती है। अब कलर की ये नहीं है कि आपको ये ऑरेंज और रेड कलर दे देगी, नहीं, जो पीलापन हो जाता है ना हल्दी लगाने के बाद, वो वाला कलर आपको नहीं देगी। और उसके बाद आपको डाल देना है aloe vera gel. Aloe vera gel सभी को पता है कि बहुत ही अच्छा ग्लो लाने में काम करती है, स्किन को ग्लासी बनाती है और बहुत ही अच्छा टोन देती है स्किन पे। और जितने भी डेड जो डेड सेल्स होते हैं ना, डेड पोर्स होते हैं, उसको भी रिमूव करने में मदद करती है। तो ये देख सकते हो बहुत ही ईजी तरीके से मैंने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है दोनों ही चीज़ों को। और हल्दी मैंने थोड़ी सी क्वांटिटी में ज़्यादा ली है, क्योंकि आपको पता है कि आजकल ना धूप बहुत ही ज़्यादा बढ़ रही है, तो आप बाहर जाते हो ना तो टैनिंग की प्रॉब्लम तो सबसे पहले होती है। आप चाहे सनस्क्रीन लगा जाओ, चाहे कुछ भी लगा जाओ, बट टैनिंग की प्रॉब्लम होगी तो होएगी। तो इसके लिए मैंने ये देख सकते हो हल्दी थोड़ी ज़्यादा क्वान्टिटी में ले रखी थी। तो अब इसमें मैंने थोड़ी सी कॉफ़ी डाल दी है। कॉफ़ी बिल्कुल आपको थोड़ी सी डालनी है, ये नहीं कि आप कॉफ़ी भर भर के डाल रहे हो, नहीं, केवल आपको आधी चम्मच से भी कम डालनी है इसमें कॉफ़ी, क्योंकि कॉफ़ी ना बहुत ईजी तरीके से कालेपन को दूर करती है। अब कालेपन का मैं स्किन टोन से नहीं बात कर रही हूँ, मैं बात कर रही हूँ जो आपकी गंदगी जम जाती है ना, उसको बहुत ईजी तरीके से हटा देती है। तो आपको मैं ये चीज़ बता देती हूँ कि जो जैसा भी हमारे को भगवान ने स्किन टोन दिया है ना, वो हमारे लिए बेस्ट होना चाहिए, बट उसको आप कैसे ग्लो करवा सकते हो वो मैं आपको बता रही हूँ इस रेमेडी में। और जितनी भी बाकी मैं रेमेडीज़ बनाती हूँ उसमें यही बताती हूँ, कोई कलर चेंज तो आप ना मतलब कर ही नहीं सकते हो। कोई आप नॉर्मली कोई दवाई भी यूज़ करोगे ना तो भी आपको ना बहुत ही ईजी तरीके से कम टाइम के लिए मतलब गोरा कर पाएगी, बट ये परमानेंटली गोरा कोई नहीं कर पाता है। और आपको अगर करवाना है तो वो सर्जरीज़ के मतलब थ्रू हो सकता है। तो ये देख सकते हो मैंने इसमें ना बहुत ईजी तरीके से दही भी डाल दिया। तो नेचुरल प्रोसेस से आप ग्लोइंग करवा सकते हो अपनी स्किन को। तो ये मैंने दही ना, मैं आपको बता देती हूँ, जो मैंने दही लिया था ना, बिल्कुल चिल्ड दही लिया था मैंने।
मैंने कल मतलब कल ये दही जम गया था तो कल से ये फ्रिज में ही पड़ा है, तो इतना आपको चिल्ड दही ले लेना है इसको। और मैंने आज ट्राई किया है इसको सुबह साढ़े नौ बजे के लगभग। तो देख सकते हो अच्छी तरीके से इसको भी मिक्स कर लेंगे। और दही की जो क्वांटिटी है ना वो आपको थोड़ी सी गाढ़ी लेनी है, ये नहीं कि आप बिल्कुल पानी अलग हो रहा है और दही अलग हो रहा है, ऐसी क्वांटिटी में भी आपको नहीं लेना है दही। और दही बिल्कुल भी खट्टा नहीं होना चाहिए क्योंकि आप उसको स्किन पे लगा रहे हो और खट्टी आपको चीज़ें थोड़ी कम ही लगानी चाहिए अपने मतलब अपने मतलब चिक्स पे, अपने स्किन पे। तो ये मैं नॉर्मली फेस के लिए ट्राई करने वाली हूँ, तो आप भी ना इसको फेस पे लगाइएगा, बहुत ही अच्छा फ़र्क दिखता है। तो ये देख सकते हो मैंने सबसे पहले क्या लिया था, मैं आपको पहले से बता देती हूँ ताकि आप जो भूल भूल जाओ ना वो आप नहीं भूलो। मैंने हल्दी ली थी, फिर मैंने एलोवेरा जेल लिया था, दोनों ही को मिक्स करने के बाद मैंने काल इसमें ब्लैक जो कॉफ़ी होती है वो डाल दी थी और उसके बाद मैंने दही डाला था। दही डालने के बाद अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया था। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ बेसन। तो बेसन जिसको नहीं पता तो मैं बोल देती हूँ ग्राम फ्लोर जो चने को पीस कर बनाया जाता है ना, वही वाला बेसन मैंने लिया है। तो ये घर वाले घर वाले पिसा हुआ है। तो मैं नॉर्मली राजस्थान से बिलोंग करती हूँ, तो हमारे ना गाँव से आ जाता है ये बेसन वेसन पीस पीस के। तो ये जो बेसन है ना वो बिल्कुल नेचुरल बेसन है, तो ये भी बहुत ही अच्छा आपको अगर आपको घर का मिल जाए ना तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो बाज़ार वाज़ार का भी थोड़ा अच्छा कंपनी वाला ख़रीद लेना तो अच्छा ही आएगा आपके पास। तो ये देख सकते हो थिकनेस देख सकते हो कितनी अच्छी हो चुकी है इसकी। तो ये रेमेडी बिल्कुल बन के तैयार हो चुकी है। इसको इंस्टेंटली लगाने लगा लेना, ये नहीं कि आपने इसको बनाया भी और लगा दो घंटे बाद रहे हो तो वो बिल्कुल आपको ग्लो नहीं दे पाएगा। इंस्टेंट चीज़ों को लगाओगे ना तो ज़्यादा अच्छा फ़र्क पड़ता है। और आप चाहो तो इसकी जगह जो मैंने बेसन लिया ना उसकी जगह चावल का आटा ले सकते हो अगर आपकी स्किन में बहुत ही ज़्यादा रिंकल की प्रॉब्लम है तो। नहीं तो एटीन प्लस वाले मतलब एटीन से जो ट्वेंटी टू की एज में है ना वो बेसन ही लेना तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि wrinkles इतने टाइम में तो पड़ते नहीं हैं हमारे, मेरे हिसाब से तो। तो ये देख सकते हो अच्छी तरीके से ना मैंने अभी कुछ भी नहीं लगा रखा है और नॉर्मली देख सकते हो अभी मैं रेमेडी ही लगा रही हूँ। सुबह सुबह मैंने देख सकते हो ब्रश करने के बाद ये रेमेडी यूज़ किया अपने चेहरे पे। तो ये मैं आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि आपको पता है कि नहाने से पहले मैं मैंने आपको बताया तो कौन से टाइम में लगाना, आप ये पूछते हो बहुत सारे लोग, तो मैंने उसी के लिए बता दिया है। तो ये देख सकते हो अच्छी तरीके से आपको मसाज करनी है। और मैं आपको एक और चीज़ बता देती हूँ, ये ट्रूथ है पर आपको इस चीज़ को मतलब एक्सेप्ट करना ही होगा कि आपका ना कोई भी चीज़ लगाते हो ना तो उससे आपको ग्लो केवल मतलब दस पंद्रह दिन के लिए मिल जाएगा, बट अगर आपको परमानेंटली और भी अच्छा ग्लो चाहिए, इससे मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि आपको ग्लो नहीं आएगा, पहले अटैम्प्ट में ग्लो तो आएगा, बट अगर आपको ग्लो ज़्यादा अच्छे से लेके आना है अपनी स्किन को बहुत ही ज़्यादा मतलब एक्टर की जैसे रहती है ना, एक्टर एक्ट्रेस की स्किन बहुत ही ग्लोइंग बहुत ही ग्लासी वैसी बनानी है तो आपको थोड़ी सी स्वेटिंग भी निकालनी होगी। और स्वेटिंग हम निकाल सकते हैं एक्सरसाइज करके, थ्रू एक्सरसाइज, योगा, आपको पता है कार्डियो, ये सब करके आप ना बहुत ही ईजी तरीके से एक्सरसाइज एक्सरसाइज करके स्वेटिंग कर सकते हो, मतलब स्वेटिंग रिलीज़ कर सकते हो, पसीना निकाल सकते हो। और जितना पसीना निकालोगे ना उतनी ज़्यादा आपकी बॉडी अच्छी रहेगी, बीमारियों से दूर रहेगी। तो आपको सुबह सुबह ना एक्सरसाइज भी करनी चाहिए क्योंकि ये हमारी बॉडी के लिए भी बहुत ही अच्छी होती है और बहुत ही ईजी तरीके से आपके चेहरे के लिए भी होती है अच्छी, क्योंकि ये चेहरे को आराम से ग्लोइंग बना देती है। और जो भी आपको, जो भी आपके मतलब आसपास में जो भी योगा वोगा करते होंगे, जिम विम जाते होंगे, तो उनका अलग ही चेहरा ग्लो करता होगा।
तो देख सकते हो मैंने दस मिनट तक लगा दिया अच्छी तरीके से और इस तरीके से ना इसको दस मिनट तक लगाने के बाद फिर धुल लेना है। तो मैंने चेहरे को अच्छी तरीके से धुल लिया है नॉर्मली, ये देख सकते हो आप। तो धुलने के बाद ये देख सकते हो चेहरा कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मैंने आपको ये नहीं बोला था कि मैं एकदम से बहुत ज़्यादा गोरी हो जाऊँगी, ऐसा तो कोई मैंने आज तक आपको बताया कि ऐसी कोई रेमेडी नहीं बनी है तो आपको एकदम से ही गोरा बना देगी। बट ये जो रेमेडी है ना वो अच्छी तरीके से ग्लो लेके आएगी। अगर आपका स्किन टोन सांवला है थोड़ा सा तो आपको अच्छा ग्लो देगी। ये नहीं कि आपको एकदम से गोरा बना देगी, ऐसी कोई मतलब रेमेडी बनी नहीं है, नेचुरल रेमेडी तो होती भी नहीं है। बट अगर आप इनको रेगुलर ट्राई करते हो ना तो ये सही में आपको गोरा करने में मदद करती है। तो आपको मैं इस चीज़ का बता देती हूँ। तो मैंने नॉर्मली ना पानी से उसको धुला था, मैंने जो मैं फेस वॉश यूज़ करती हूँ ना मैंने उसको यूज़ किया था। उसके बाद मैंने देख सकते हो अच्छी तरीके से ग्लो आया। अगर आप फेस वॉश यूज़ नहीं कर रहे हो, पानी से धुल रहे हो, तो वो आपके ना पीलापन थोड़ा सा रह जाएगा। तो आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है, हफ्ते में दो बार ट्राई करना। तो दोस्तों।